नमस्कार दोस्तों welcome back to your own channel the investment Guruji. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Canfin Homes लिमिटेड इस कंपनी के बारे में। अगर हम लोग आज की इस कंपनी की क्लोजिंग प्राइस देखें तो थ्री एटी एट रुपीज़ पे स्टॉक क्लोज हुआ टेन पॉइंट अप के साथ, यानी कि two point six four six four percent जो है अप था स्टॉक। तो आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले इस कंपनी के क्वार्टर वन के नतीजों की, जो कंपनी के नतीजे आ चुके हैं, तो इसका हम लोग एनालिसिस करेंगे। उसके बाद देखेंगे कंपनी के वैल्यूएशन और फाइनली देखेंगे कंपनी का टेक्निकल चार्ट एनालिसिस, कौन सी लेवल बेस्ट रख रही है इस स्टॉक में जो है एंट्री करने के लिए, एग्जिट करने के लिए। तो दोस्तों वीडियो के अंत तक जरूर बने रहे। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने the investment Guruji channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, इसके साथ बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको हमेशा हमारा लेटेस्ट इन्वेस्टमेंट वीडियो मिलते रहेंगे। चलिए देखते हैं कैसे रहे इस कंपनी के क्वार्टर वन के नतीजे। यहाँ पे सारी जो फिगर्स है रुपीज इन लैक्स में है। अगर हम लोग कंपनी के टोटल इनकम की बात करें तो इस क्वार्टर में हुआ है 52,250 लैक्स, जो कि पिछले क्वार्टर के मुकाबले थोड़ा सा घटा है। अगर हम लोग वाई बेस पे देखें तो थोड़ा सा बढ़ा है। तो इसके ओवरऑल जो टोटल इनकम के आंकड़े हैं quarterly as well as yearly base पे तो एक मिली जुले आए हैं। अगर हम लोग कंपनी के टोटल एक्सपेंडिचर की बात करें तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं thirty nine thousand six forty five lakhs का इस कंपनी का एक्सपेंडिचर हुआ है इस क्वार्टर में। इसको पिछले क्वार्टर से कंपेयर करते हैं तो यहाँ पे हमें हल्की फुल्की गिरावट देखने को मिल रही है। और हम लोग ईयर ऑन ईयर बेस पे देखते हैं तो यहाँ पे हमें जो है बढ़त देखने को मिल रही है। तो ओवरऑल कंपनी का एक्सपेंस बढ़ना तो खराब बात होती है, लेकिन स्पेसिफिकली हम लोग देखें तो किस पॉइंट्स की वजह से बढ़ा है, तो प्रोविजन इस कंपनी ने जो है यहाँ पे की है 4,430 लैक्स की, यानी कि 44 करोड़ की, जो कि पिछले क्वार्टर में थी अराउंड 40 करोड़। अगर हम लोग वाई ओ बेस पे देखें तो यहाँ पे सिर्फ आठ साढ़े आठ करोड़ के आसपास के जो है इनकी यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं प्रोविजन थी। तो हम लोग ईयर ऑन ईयर बेस पे कंपेयर करें तो मोर देन फाइव टाइम्स इस कंपनी की जो है अराउंड एक प्रोविजन बढ़ चुकी है। तो इसका सीधा सीधा इंपैक्ट हम लोग यहाँ पे एक्सपेंडिचर बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है। अब हम लोग कंपनी के टोटल जो है नेट प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं 93 करोड़ का इस कंपनी को जो है नेट प्रॉफिट हुआ है आफ्टर टैक्स पीएटी। अगर हम लोग यहाँ पे लास्ट क्वार्टर से कंपेयर करते हैं तो वहाँ पे 90 करोड़ का हुआ था। तो ओवरऑल देखा जाए तो क्वार्टरली बेस पे जो है इसके आंकड़े अच्छे आए। और हम लोग ईयर ऑन ईयर बेस पे देखते हैं तो लास्ट ईयर सेम क्वार्टर में इनको जो है eight thousand nine nine hundred and eighty lakhs यानी कि जो है अराउंड 81 करोड़ का जो है इनको प्रॉफिट हुआ था। तो अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो मोर देन 10% इनका जो है प्रॉफिट बढ़ा है। जिस हिसाब से कोरोना में बहुत सारी कंपनी ने लॉस पोस्ट किए थे, एज वेल एज अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो इसने प्रोविजन भी बढ़ाया है, उसके बावजूद इसका जो है more than ten profit percent profit आना एक बहुत ही अच्छी बात है। अगर हमें कंपनी के रिजल्ट ज़्यादा नहीं समझते तो सीधे सीधे हम लोग जो है ईपीएस देखते हैं। तो अगर हम लोग ईपीएस के आंकड़ों पे भी ध्यान दें तो सेवन ईपीएस आया था इस जो है क्वार्टर में आया है। लास्ट क्वार्टर से कंपेयर करते तो वहाँ पे 6.83 आया था, तो हल्के फुल्के क्वार्टरली बेस पे यहाँ पे बढ़े इसके नंबर्स। अगर हम लोग ईयर ऑन ईयर बेस पे देखते हैं तो 6.08 जो था इसका लास्ट ईयर सेम क्वार्टर का जो है ईपीएस था। तो ईयर ऑन ईयर बेस पे अच्छी खासी जो हम लोग टेन टू ट्वेल्व परसेंट की जो है बढ़त यहाँ पे ईपीएस में देख सकते हैं।
चलिए दोस्तों बात करते हैं कंपनी की। अगर हम लोग कंपनी का नाम देखें Canfin Home फाइनेंस होम्स, तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं हाउसिंग फाइनेंस इंस्टीट्यूशन। तो ये कंपनी का जो कामकाज है तो फाइनेंस करना हाउसिंग इंस्टीट्यूशन को। हम लोग कंपनी की कुछ फर्दर इन्फॉर्मेशन देखें तो मार्केट कैप है 5045 करोड़, तो एक स्मॉल कैप की कंपनी हम लोग कह सकते हैं। और हम लोग इसके स्टॉक की पी की बात करें तो 13.41 पे चल रहा है। इंडस्ट्री पी से कंपेयर करते हैं तो लगभग इंडस्ट्री पी के जो है सेम यहाँ पे हम लोग जो है ये कंपनी का जो है पी रेशियो कामकाज करते हुए देखने को मिल रहा है। हम लोग कंपनी के आरओई की बात करें, रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो 19.13% का जो है इसका रिटर्न ऑन इक्विटी है। सेल्स ग्रोथ की बात करें पिछले तीन साल से तो 14.49% के आसपास का इस कंपनी का जो सेल्स ग्रोथ है। फेस वैल्यू देखें तो दो पे चल रही है इस कंपनी की। अगर हम लोग डेप्थ पे ध्यान दें तो 18,780 करोड़ के आसपास की इसकी डेप्थ है। और हम लोग इसको मार्केट कैप से कंपेयर करते हैं तो डेप्थ बहुत ज़्यादा है इस कंपनी के ऊपर। और हम लोग कंपनी के रिजर्व की बात करें तो अराउंड 2100 करोड़ के आसपास इन कंपनी के पास जो है रिजर्व है। प्रमोटर की कोई होल्डिंग प्लेज है नहीं, वो देखे तो कोई भी प्रमोटर के शेयर जो है प्लेज नहीं है। चलिए देखते हैं कंपनी के पिछले चार पाँच साल का परफॉर्मेंस को। यहाँ पे मार्च 2016 से लेकर मार्च 2020 तक का हम लोग डेटा देख पा रहे हैं। अब लोग कंपनी के टोटल इनकम की बात करें तो 1083 करोड़ था मार्च 2016 में, और कंसिस्टेंटली ये हर साल यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं धीरे धीरे बढ़ रहा है कंपनी का टोटल इनकम। और अगर हम लोग मार्च 2020 की बात करें तो वो हुआ है 2030 करोड़, यानी कि अराउंड लगभग जो है डबल के आसपास का हम लोग यहाँ पे जो है ग्रोथ देख सकते हैं पिछले पाँच साल में कंपनी के टोटल इनकम में। और हम लोग कंपनी के एक्सपेंडिचर की बात करें तो 86 करोड़ था मार्च 2016 में, ये भी धीरे धीरे बढ़ रहा है। और अगर हम मार्च 2020 की बात करें तो यहाँ पे 167 करोड़ का इस कंपनी का एक्सपेंडिचर हुआ है, तो अराउंड ये भी जो है डबल हो चुका है। जिस हिसाब से इसका इनकम बढ़ रहा है तो उस हिसाब से एक्सपेंडिचर भी हम लोग बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है। और तो मेन इस कंपनी का जो है मुद्दा देखें तो इस कंपनी के ऊपर जैसे डेप्थ है तो ये इंटरेस्ट भी वैसे ही पे कर रही है। Seven forty three, seven hundred forty three crore का जो है 2016 में ये इंटरेस्ट पे किया था। अगर हम लोग अभी की बात करें तो मार्च 2020 में ये इंटरेस्ट पे कर रही है इसके जो है डेप्थ के ऊपर 1344 करोड़। तो देखा जाए तो ये मुद्दा जो है यहाँ पे इंटरेस्ट जो इस कंपनी के ऊपर डेप्थ है वो ओवरऑल बहुत ज़्यादा है। कंपनी का अगर हम लोग नेट प्रॉफिट की बात करें तो 157 करोड़ था इस कंपनी का नेट प्रॉफिट 2016 में, वो कंसिस्टेंटली बढ़ रहा है। अगर हम लोग मार्च 2020 की बात करें तो 376 करोड़ का इस कंपनी का जो नेट प्रॉफिट हुआ है। तो पॉजिटिव साइड देखें तो टोटल इनकम बढ़ रहा है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, पिछले पाँच साल से कंसिस्टेंटली बढ़ोतरी देखी गई, कोई भी साल जो है निगेटिव नहीं आया, तो ये एक बहुत ही अच्छी बात है। एज वेल एज इस कंपनी का नेट प्रॉफिट बढ़ रहा है, ये भी बहुत ही अच्छी बात है। लेकिन अगर हम लोग कंपनी के इंटरेस्ट की बात करें तो ये एक निगेटिव पॉइंट है, क्योंकि इस कंपनी के ऊपर जिस हिसाब से डेप्थ है तो उस हिसाब से कंपनी जो है इंटरेस्ट पे आउट करते हुए हमें देखने को मिल रही है। दोस्तों किसी भी कंपनी में निवेश करने से पहले उस कंपनी के पीयर कंप्यूटर जानना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद हमें पता चलता है कि कंपनी का जो है कंपेरेटिवली पीयर से वैल्यूएशन कैसा चल रहा है। अगर हम लोग Canfin Homes की बात करें तो यहाँ पे हम लोग जब सब जो है इस कंपनी की जो है पीयर कंप्यूटर देख पा रहे हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम लोग यहाँ पे पी रेशियो की बात करें तो थर्टीन पॉइंट फोर वन पे चल रहा है।
कैनफिन होम का पी, जो कि अगर हम लोग इसके दिग्गज सेक्टर से कंपेयर करें एडीएफसी, तो आसपास जो है एडीएफसी का जो पी रेशो आ रहा है 14.93 पे, तो हम लोग देख सकते हैं कैनफिन होम का पी जो है लगभग इसके आसपास आ रहा है, लेकिन एडीएफसी जैसी कंपनी हमें मिल रही है तो यहाँ पे एक अच्छी बेट हो सकती है अगर हम लोग कैनफिन होम से कंपेयर करें तो। एज वेल एज हम लोग एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस का यहाँ पे पी देखें तो 5.33 का इसका पी चल रहा है, कंपेरेटिवली बहुत सस्ते दामों पर जो है ये कंपनी चल रही है अगर हम लोग पी वैल्यूएशन की बात करें कैनफिन होम से। हम लोग यहाँ पे दूसरे मुद्दे देखें तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे डेप्ट टू इक्विटी रेशियो जो है 8.74 है, जिस हिसाब से एडीएफसी का इसकी कंपेरेटिवली बहुत कम है, 3.36 ही जो है इस कंपनी का डेप्ट टू इक्विटी रेशियो है। हम लोग यहाँ पे मार्केट कैप की बात करें तो मार्केट कैप बहुत कम है, एक स्मॉल कैप टू जो है मिड कैप कंपनी हम लोग कह सकते हैं 5045 करोड़ के हिसाब से। लेकिन अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो ये बहुत ही दिग्गज कंपनियां हैं सेक्टर की, तो अगर हमें जो है दिग्गज कंपनियां अराउंड सेम वैल्यूएशन पे या फिर सस्ते वैल्यूएशन पे मिलने को मिल रही है, एज वेल एज यहाँ पे उसका मार्केट कैप ज़्यादा है तो एक स्टेबल कंपनी हम लोग कह सकते हैं। एज वेल एज इसके अगर हम लोग डेप्ट टू इक्विटी की बात करें तो वो भी कम मिल रहा है, तो डेफिनेटली हम लोग जो है इस कंपनी के मुकाबले दूसरी कंपनी के ऊपर जो है ज़्यादा फोकस और कर सकते हैं। चलिए दोस्तों करते हैं इस कंपनी का technical chart analysis. First of all हम लोग यहाँ पे देखें तो मार्केट गिरने से पहले यहाँ पे जो है कंपनी अराउंड पाँच सौ रुपये पे जो है कामकाज करते हुए देखने को मिल रही थी प्री कोविड लेवल पे। अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो मार्केट गिरा तो ये कंपनी भी गिरी और इस कंपनी जो अराउंड 250 के आसपास का जो लो लगाया। इसके बाद कंपनी धीरे धीरे रिकवर हो रही है। अगर हम लोग करंट प्राइस की बात करें तो करंट प्राइस निकल के आ रहा है इस कंपनी की थ्री हंड्रेड एंड एटी एट रुपीज़ पे। हम लोग कंपनी के कुछ दूसरे इंडिकेटर की बात करें तो आरएसआई का नंबर निकल के आ रहा है 60 पे। अगर हम लोग यहाँ पे एमएससीडी चार्ट को देखें तो एमएससीडी चार्ट पे हमें जो है यहाँ पे एक बियरिश क्रॉसओवर मिला था अराउंड जो है 390 के प्राइस पे। उसके बाद स्टॉक करेक्ट हुआ तीन सौ साठ चौंसठ रुपए के आसपास आया। अभी हम लोग जो है एक बुलिश क्रॉसओवर बनते हुए देख सकते हैं, जिस हिसाब से पिछले एक दो दिन की कैंडल से यहाँ पे हमें मूवमेंट देखते हुए देखने को मिल रहा है। और हम लोग कंपनी के यहाँ पे बोलिंजर बैंड की बात करें तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कंपनी पिछले यानी कि दो महीने से जो है लगातार कंपनी जो है इसके मिडल बोलिंजर बैंड के ऊपर लेवल में रही है। जब कंपनी इसका ऊपर का बैंड हिट करती है तो यहाँ पे थोड़ी करेक्शन आती है, लेकिन बोलिंजर बैंड की मिडल का जो सपोर्ट लेके फिर से स्टॉक आगे बढ़ जाता है। हम लोग यहाँ पे देखें तो दूसरी बार ऐसे ही हुआ, फिर से ये स्टॉक नीचे आया लेकिन करेक्शन हुआ इसके बोलिंजर बैंड के मिडल लेवल पे, फिर से यहाँ पे स्टॉक ऊपर गया, फिर से यहाँ पे अगर जब यहाँ पे जो है थोड़ी मुनाफा वसूली आई तब हमेशा ये स्टॉक जो है इसके मिडल लेवल को एज अ सपोर्ट बना के जो है ऊपर बढ़ जाता है। तो करंट लेवल पे अगर हम लोग देखें तो करंट लेवल पे ये स्टॉक जो है बाहर जा रहा है, लेकिन जिस हिसाब से यहाँ पे जो है एक नैरो चैनल बनते जा रहा है तो वहाँ से जो है ये स्टॉक आने वाले कुछ दिनों में जो है ब्रेकआउट दे सकता है ऊपर या नीचे, अभी वो देखने वाली बात है। लेकिन करंट लेवल पे देखें तो करंट लेवल पे यहाँ पे जो है स्टॉक ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन यहाँ पे जो है 400 के लेवल के आसपास इसको जो है बहुत ही स्ट्रॉन्ग जो है रेजिस्टेंस देख सकते हैं बोलिंजर बैंड की चार्ट में। हम लोग कंपनी के यहाँ पे मूविंग एवरेज की बात करें तो करंटली ये स्टॉक जो है इसके दोनों मूविंग एवरेज 50 का और 100 का, तो दोनों मूविंग एवरेज के ऊपर ट्रेड कर रहा है। अगर हम लोग देखें तो 200 के मूविंग एवरेज के आसपास करंटली जो है पिछले डेढ़ एक महीने से जो है ये स्टॉक इसी जो है रेंज में मूवमेंट दिखा रहा है। अगर हम लोग कंपनी के सपोर्ट और रेजिस्टेंस की बात करें based on pivot point chart, तो पिवट पॉइंट इस कंपनी का निकल के आ रहा है थ्री हंड्रेड एंड सिक्सटी एट रुपीज़ पे। जैसे हम लोग देख सकते हैं यहाँ पे पिछले एक महीने की जो है यहाँ पे अगस्त मंथ में जो है यहाँ पे बहुत ही स्ट्रॉन्ग जो है यहाँ पे इस जो है पिवट पॉइंट का यहाँ पे सपोर्ट देखने को मिल रहा है, क्योंकि कंपनी इस जो है सपोर्ट के नीचे नहीं जा रही है। तो जिस हिसाब से कंपनी ने यहाँ पे जो है नीचे गई, पहली बार सपोर्ट लिया, फिर ऊपर जाने का प्रयास किया, फिर से थोड़ी नीचे गई, लेकिन यहाँ पे सपोर्ट लेके फिर से अभी कंपनी ऊपर आ रही है। तो हम लोग 368 का कंपनी को एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है ये देख सकते हैं। अगर हम लोग यहाँ पे रेजिस्टेंस की बात करें तो पहला रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है चार सौ चार रुपये का। अगर हम लोग दूसरे रेजिस्टेंस की बात करें तो वो है फोर हंड्रेड एंड फोर्टी फोर रुपीज़ पे। अगर हम लोग कैंडलस्टिक चार्ट पे देखें तो यहाँ पे हम लोग जैसे जैसे ही कंपनी इसके 390 से लेके 400 की जोन में एंटर करती है तो वहाँ से ये कंपनी जो है नीचे आ जाती है, क्योंकि यहाँ पे एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपनी को रेजिस्टेंस है। तो अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो कंपनी ने पहली बार यहाँ पे टेस्ट किया था, दूसरी बार टेस्ट किया था, आज भी कंपनी थ्री हंड्रेड नाइन्टी वन का जो है एक हाई लगाया था, लेकिन इसके बावजूद कंपनी जो है थ्री हंड्रेड एटी एट रुपीज़ पे क्लोज हुई। तो देखा जाए तो ये एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग जो है रेजिस्टेंस जोन है। अगर इसको अच्छे वॉल्यूम के साथ कंपनी तोड़ती है तो आने वाले दिनों में हम लोग जो है स्टॉक में और अच्छी रैली देख सकते हैं। अगर हम लोग सपोर्ट की बात करें तो पहला सपोर्ट निकल के आ रहा है थ्री हंड्रेड एंड ट्वेंटी एट रुपीज़ पे, दूसरा सपोर्ट है इस कंपनी का टू हंड्रेड एंड नाइन्टी वन रुपीज़ पे। अगर हम लोग इस कंपनी में फ्रेश पोजीशंस की बात करें तो यहाँ पे करंट लेवल पे आप जो है फ्रेश पोजीशंस अवॉइड कर सकते हो। द रीजन इज दैट यहाँ पे कंपनी जो है अच्छी है, लेकिन कंपनी की अगर हम लोग डेप्थ की बात करें तो डेप्थ ज़्यादा है कंपनी पे ऊपर। एज वेल अगर हमने दूसरा जैसे कंपैरिजन देखा कि पीयर कंप्यूटर जैसे कुछ कंपनियां है एच डी एफ सी जैसी, एल आई सी जैसी, तो वो सस्ते दामों पे करंटली पी कंपेयर करें तो मिल रही है, एज वेल एज उस पर डेप्थ कम है। तो ये डेफिनेटली आप जो है देखिए और उसके बाद ही इस कंपनी जो है एंट्री एग्जिट के बारे में सोचिए। तो दोस्तों that's all for this video. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक और शेयर कर दीजिए। ऑल्सो इस जो है चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching this video. मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.